नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं UP PCS 2024 की जो सबसे पसंदीदा पोस्ट है Naib Tehsildar के बारे में। आप सभी को पता है कि 2024 में जो UP PCS हो रहा है उसमें लगभग दो सौ तिरपन पोस्ट जो है Naib Tehsildar की जुड़ने वाली है। अभी ऐसी न्यूज़ आ रही है, इसका कोई भी कंफर्मेशन नहीं है। तो आज इस वीडियो में हम लोग Naib Tehsildar job profile के बारे में देखने वाले हैं। अगर आप एआरटीओ या बीडीओ की job profile देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पर पोस्ट की गई है, वहाँ पर आप देख लीजिए। हम लोग एक सीरीज स्टार्ट किए हूँ जिसमें हम लोग पीसीएस के सारे पोस्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे, कितनी salary मिलती है, कहाँ पोस्टिंग होती है और प्रमोशन कितना होता है। तो ये रहे देखिए तहसीलदार हैं ये, और ये देखिए Naib Tehsildar हैं। इस तरह से ऑफिस होता है Naib Tehsildar का, ये देखिए कितना अच्छा है। उसके बाद हम लोग ये है जो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है office of the Naib Tehsildar executive, ये कठुआ है जो वहाँ का कठुआ ब्लॉक है, वहाँ का Naib Tehsildar का ये ऑफिस है। थोड़ा पुराना लगता है, सरकारी ढांचा है, आप सभी को पता है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जो Naib Tehsildar की पोस्ट है, ये ऑफिशियल डाटा है। ये यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा, राजस्व कार्य के लिए है ये, और यहाँ पर पे बैंड जो है बयालीस सौ है और पे लेवल जो है सिक्स है। ये इस तरह से लिखा होता है ऑफिशियल। अब इसको कैलकुलेट कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो दिया हुआ है ये बी लेवल की नौकरी है दोस्तों, तो पे लेवल सिक्स है और पे बैंड इतना है, इसे कोई मतलब नहीं है। हम लोग को जो ध्यान रखना है वेतनमान कितना है, ये चीज़ें हम लोग को ध्यान रखना है। तो वेतनमान पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक है। इसके अलावा जो है मूल वेतन जो है पैंतीस हज़ार चार सौ और अधिकतम वेतन इतना है। उसके बाद उसमें बेसिक पे, बेसिक पे पे आपको डीए मिलता है। डीए जो छियालीस परसेंट है और सेंट्रल गवर्नमेंट में पचास परसेंट है, यानी आपकी जितनी salary रहेगी उसका फोर्टी सिक्स परसेंट कर लीजिए तो पैंतीस हज़ार का फोर्टी सिक्स परसेंट करेंगे तो सोलह हज़ार हो जाएगा। और साथ साथ में एच आर ए मिलता है, यानी हाउस रेंट अलाउंस, ये या आपको आवास मिलेगा। अगर आपको सरकारी आवास नहीं मिलेगा तभी ये आपको इतना वेतन मिलेगा, अगर आपको सरकारी आवास मिल गया है तो ये वेतन नहीं मिलेगा। और उसके बाद ट्रांसपोर्ट अलाउंस, इसके साथ में आपको गाड़ी मिलता है, ये पैसा भी नहीं मिलेगा। अगर गाड़ी आपको नहीं मिली है तब आपको पैसा मिलेगा। तो कुल मिला जुला कर एन पी एस भी करता है तो चौवन हज़ार आपके पास salary आएगी जब आप पहली बार ज्वाइनिंग करेंगे। तो ये इंक्रीमेंट होता है तीस पर तीन परसेंट हमेशा बढ़ता है हर मंथ, उसको जोड़ लेंगे तो आपका एक साल में लगभग साठ सत्तर हज़ार पहुंच जाता है। तो ये तो रही salary की बात। अब हम लोग बात करते हैं कि इसका प्रमोशन किस तरह से होता है। देखिए यहाँ पर एन पी एस कटा हुआ है, एन पी एस, तो एन पी एस देखिए पाँच हज़ार एक सौ अठहत्तर रुपये इनका कटा हुआ है। यहाँ पर ये जो दिख रहा है ये एन पी एस यानी पेंशन है समझिए। जब आप रिटायर होंगे तो आपको एक साथ दे दिया जाएगा जोड़ करके। तो अब हम लोग बात करते हैं कि प्रमोशन कैसे होता है, किस लेवल तक प्रमोशन होता है।
चलिए दोस्तों, अपना प्रमोशन होता है तो यहाँ पर जो मैं आपको एग्जांपल देना वाला हूँ वो ऑफिशियल वेबसाइट से देने वाला हूँ। ये देखिए, department of appointment and personnel, government of Uttar Pradesh. यहाँ पर ये कैंडिडेट हैं जो सर हैं दयाशंकर पांडे, ये इनका नाम है। यहाँ पर इनके माध्यम से हम लोग देखेंगे कि इनका प्रमोशन कैसे कैसे हुआ है, कब कब हुआ है। इन्होंने B S C L L B किया हुआ था। यहाँ पर इनके बारे में दिया हुआ है। अभी ये रिटायर हो गए हैं। और सबसे पहले जो इनकी ज्वाइनिंग हुई थी, देखिए Naib Tehsildar के पोस्ट पर हुई थी बांदा में। ज्वाइनिंग डेट जो है उन्नीस सौ नवासी है इनका, यानी 1983 से लेकर के ये उन्नीस सौ तिरानवे तक बांदा में Naib Tehsildar थे। यानी नवासी में इनकी पोस्टिंग Naib Tehsildar पे पीसीएस से सिलेक्शन हुआ। उसके बाद फिर वाराणसी में भी इनकी पोस्टिंग हुई, देखिए एक साल तक। फिर माए फिर देखिए लगभग ये पाँच साल में ही तहसीलदार पे प्रमोट हो गए। देखिए महाराजगंज में इनकी पोस्टिंग हुई तहसीलदार के पोस्ट पर, यानी पाँच साल में आप लोग तहसीलदार बन जाएंगे। फिर देखिए इनका प्रमोशन कहाँ होता है, फिर ये महाराजगंज में तहसीलदार रहे, बलिया में रहे, जौनपुर में रहे। फिर उसके बाद ये ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में गए। ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट मतलब जहाँ पे Naib Tehsildar की ट्रेनिंग होती है, वहाँ पर ये ट्रेनिंग करवाए इतने दिन तक। फिर उसके बाद ये डिप्टी कलेक्टर हो गए अयोध्या में। देखिए लगभग पंद्रह ये बारह साल की सर्विस पे ये डिप्टी कलेक्टर यानी एसडीएम के पद पर प्रमोट हो गए। ये भी देखिए पहले Naib Tehsildar, फिर तहसीलदार, फिर उसके बाद एसडीएम यानी डिप्टी कलेक्टर। फिर देखिए एसडीएम के बाद इनको बंदोबस्त चकबंद अधिकारी, जो कि एडीएम लेवल की पोस्ट होती है, जो चकबंदी लेखपाल होते हैं जितना भी ज़िले में होते हैं वो इनके अंडर में आते हैं, चकबंदी बंदोबस्त अधिकारी के अंदर। यहाँ पर ये तीन साल तक वर्क किए हैं। उसके बाद फिर से ये डिप्टी कलेक्टर यानी एसडीएम के पद पर रहे मथुरा में। फिर उसके बाद चकबंद बंदोबस्त अधिकारी अयोध्या में फिर से पोस्टिंग हुई। फिर उसके बाद डिप्टी कलेक्टर पे देखिए बहुत साल रहे ये, करीबन जो है पच्चीस साल के नौकरी के बाद सिटी मजिस्ट्रेट रहे। फिर उसके बाद एडीएम रहे, छब्बीस साल नौकरी करने के बाद एडीएम बने। एडीएम के बाद देखिए इनका रिटायरमेंट हो गया। तो यानी नहीं, उसके बाद रिटायरमेंट नहीं हुआ, ज्वाइंट सेक्रेटरी भी रहे हैं लोक सेवा आयोग में, ज्वाइंट सेक्रेटरी, उसके बाद ज्वाइंट सेक्रेटरी और हायर एजुकेशन में भी रहे। यानी सेक्रेटरी पोस्ट पर भी आपको प्रमोट किया जा सकता है, लेकिन जो सर्विस वाला पोस्ट है ज़्यादा हाईएस्ट से हाईएस्ट आप एडीएम बन सकते हैं या ज्वाइंट मजिस्ट्रेट बन सकते हैं। तो यहाँ तक आपका प्रमोशन होता है। आप लोगों को मैंने एग्जांपल जो दिया है एकदम सटीक है, ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया हुआ है ये सब चीज़ें कि इनका पोस्टिंग कब और कहाँ कितने वर्ष हुआ। तो ये एग्जाम्पल था, ऐसे ही प्रमोशन होता है Naib Tehsildar का। तो इसी तरह हम लोग पीसीएस के सारे पोस्ट का डिस्कशन करने वाले हैं। एआरटीओ, बीडीओ, Naib Tehsildar, एसडीएम, जितनी भी पोस्ट होती है, सीडीपीओ, असिस्टेंट कमिश्नर, और भी जो भी पोस्ट होती है सारा हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, क्योंकि इस पर बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ दिया जाएगा जो यूपी से संबंधित रहेगा। यूपी में चाहे यूपी ट्रिपल एस सी हो, चाहे UP PSC हो। चलते हैं, फिर मिलेंगे किसी नई अपडेट के साथ। नमस्कार, जय हिंद।